नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, जब भी परेशानियां बहुत ज्यादा बढ़ जाएं, जब पानी नाक के ऊपर से बहने लगे, तब आप फिटकरी के उपाय जरूर करें। दोस्तों, फिटकरी एक ऐसा सामान है, ऐसी वस्तु है जो हर घर में मिलती है। फिटकरी एक एंटीसेप्टिक के रूप में कार्य करती है और वहीं फिटकरी के कुछ धन प्राप्ति के लिए भी टोटके किए जाते हैं। तंत्र मंत्र व ऊपरी क्रियाओं से बचने के लिए भी फिटकरी का इस्तेमाल किया जाता है। फिटकरी केवल पूजा पाठ ही नहीं बल्कि स्वास्थ्य संबंधी लाभ भी देती है, इसीलिए आमतौर पर घर में फिटकरी अवश्य पाई जाती है। दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि जब किसी व्यक्ति का नौकरी या व्यापार ठीक ढंग से नहीं चलता है तो उस व्यक्ति के घर में धन की आवक रुक जाती है। ऐसे में आप क्या करें? जब धन नहीं आए तो आपका मानसिक संतुलन भी बिगड़ जाता है। आप मानसिक रूप से परेशान रहने लगते हैं। आप तरह तरह के उपाय ढूंढने लगते हैं कि अब मैं क्या करूं। तो दोस्तों, ऐसे में आप एक काले रंग का कपड़ा लें और उसके अंदर एक डेली या फिर छोटे छोटे टुकड़े फिटकरी के कुछ में डाल करके उसे काले रंग के धागे से बांध कर एक पोटली बना लें। अगर आपका व्यवसाय है तो आप अपने दुकान या फिर व्यवसाय के सामने उस पोटली को टांग दें। यदि आप नौकरी करते हैं तो सामान्यतः आप अपने नौकरी के स्थान पर उस चीज को नहीं रख पाएंगे। ऐसे में आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर या फिर घर के अंदर किसी भी कमरे के दरवाजे पर आप बाहर की ओर से उस पोटली को टांग दें। चाहे तो आप किसी कील की सहायता से भी टांग सकते हैं या फिर आप कहीं भी उसे काले रंग के धागे से बांध करके भी टांग सकते हैं। दोस्तों, जब आपके सामान्यतः कोई भी कार्य ना बने, आप जिस भी कार्य में हाथ डालें वह कार्य कभी पूरा ही ना हो, जो भी आप मनोकामना करें वह कभी भी पूरी ना हो रही हो, तो ऐसी कंडीशन में, ऐसी स्थिति में आप क्या करें? जब भी आपकी कोई खास इच्छा आपको पूरी करवानी हो या फिर कोई भी आपका काम जो अटका हुआ है उसे पूरा करवाना चाहते हैं, या फिर आपकी कोई भी ऐसी मनोवांछित स्थिति है जिसे आप परेशान रहते हैं और आप चाहते हैं कि वह अब पूरी हो जाए, अब बहुत हो चुका है, जिंदगी में बहुत ज्यादा तंगी हम झेल चुके हैं, बहुत ज्यादा कठिनाइयों का सामना कर चुके हैं, तो ऐसी स्थिति में आप एक पान का पत्ता लें, उसके ऊपर एक चुटकी सिंदूर और थोड़ी सी फिटकरी रख करके उस पान के पत्ते को मोड़कर पीपल के पेड़ के नीचे रख दें और उसके ऊपर एक सफेद रंग का पत्थर अवश्य रख दें। यदि आपको सफेद रंग का पत्थर ना मिले तो कोई भी भारी वस्तु रख दें। पहले आप कोशिश करें कि सफेद रंग का पत्थर रख दें, अन्यथा आप कोई भी भारी चीज, ईंट, पत्थर आदि कुछ भी रख दें या फिर थोड़ी सी मिट्टी का ही रख दें। बस आपको करना यह है कि जो भी आपकी समस्या है आप एक बार उस समस्या को कह दें और उसके बाद जो आपको मनोवांछित इच्छा है तो एक बार उसे कह दें और फिर उस भारी वस्तु को, यानी कि भारी पत्थर को या ईंट को या मिट्टी को, जो कुछ भी आप उस पर रख रहे हैं, उसके बाद आप उसे रख दें। आप देखेंगे कि आपकी समस्या चुटकियों में दूर हो जाएगी और मनोकामना बहुत ही शीघ्र आपकी पूर्ण हो जाएगी। दोस्तों, आजकल की जीवन शैली भाग दौड़ वाली जीवन शैली है। ऐसी जीवन शैली में आपकी रातों की नींद हराम हो जाती है और दिन का चैन चला जाता है कहीं दूर। ऐसे में पति पत्नी के बीच में भी अनबन होने लगती है। ऐसी स्थिति में आप क्या करें, आप अपने जहां भी आप शयन कक्ष है, जहां सोते हैं, वहां पर आप एक डेली फिटकरी की रख दें। आप देखें कि थोड़े दिनों में जब उसका रंग बदलने लगे या फिर वहां कहीं आपको पानी पानी से नजर आने लगे, तो आप समझ लीजिए कि आपकी जितनी भी नकारात्मक शक्तियां आपके आसपास मौजूद थी वो उस फिटकरी ने अवशोषित कर ली है। अब आप उस फिटकरी को अपने घर के टॉयलेट में डाल करके फ्लश कर दें और चाहें तो आप अपने घर के आसपास मौजूद किसी भी गंदे नाले में भी उसे डाल सकते हैं। अगर आपके घर के सामने से नाली बहती है तो आप उसे उस नाली में डाल दें तो ये बहुत ही उत्तम होगा। आपके दाम्पत्य जीवन में और घर में जितने भी कलेश या परेशानियां थी वे आपकी समाप्त हो जाएंगी। दोस्तों, आगे इस वीडियो में हम आपको और भी उपाय बताने वाले हैं जिन्हें अपनाकर आप अपने जीवन से सभी समस्याओं का अंत कर सकते हैं। बस आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में एक बार जय बजरंगबली लिख दें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, क्योंकि हम आपके लिए हर रोज लाते रहते हैं ऐसे ही जबरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। दोस्तों, अगर आपके जीवन में केवल दाम्पत्य जीवन में ही समस्या आ रही है, पति पत्नी के बीच बनती नहीं है, तो आप फिटकरी के साथ थोड़ा सा सिंदूर लेकर के अपने तकिए के नीचे रख करके प्रतिदिन सोने की आदत डाल लें। कुछ ही दिनों में आपकी दाम्पत्य जीवन में सुधार होने लगेगा। अगले दिन सुबह उठ करके आप इस सिंदूर को और फिटकरी को किसी भी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें या फिर अपने घर के टॉयलेट में या घर के सामने वाले नाली में इसे आप बहा दें। इसके अलावा दोस्तों, आपके जीवन में आपने अक्सर देखा होगा कि लोगों को नजर लग जाती है, नजर दोष लग जाता है या फिर कोई तंत्र मंत्र या कोई आपसे चिढ़ने वाला आपके ऊपर ऊपरी बाधा करवा देता है। ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? ऐसी स्थिति में आप थोड़े से कपूर के साथ थोड़ी सी फिटकरी अपने घर में जला दें और उसका धुआं अपने पूरे घर में कर दें। आपके पूरे घर पर से नजर दोष उतर जाएगा। साथ ही अगर कोई तंत्र मंत्र या ऊपरी बाधा की साया आपको लगता है तो वह भी दूर हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप या आपके घर में से किसी भी व्यक्ति के ऊपर आपको लगता है कि कुंडली में ग्रह दोष खराब चल रहे हैं, चाहे वो कोई भी दोष हो, कोई भी ग्रह हो, खासकर से शनि, राहु या केतु हो, तो ऐसे में आप थोड़ी सी पिसी हुई फिटकरी लें और सुबह स्नान करने वाले पानी में उसे डाल दें और स्नान कर लें, आपके समस्त ग्रह दोष समाप्त हो जाएंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें, जय बजरंगबली।